हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिप्रा और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, ठंड का मौसम आ गया है और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ OMLLETE बनाने की रेसिपी। सिंपल सी रेसिपी है, अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, OMLLETE बनाने के लिए मैंने एक कटोरी में एक छोटा सा प्याज कट कर लिया है, एक छोटी सी मिर्ची और बहुत ही छोटा सा इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़े से धनिया पत्ता भी चॉप कर लिया है और मैंने यहाँ स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लिया है। मैं यहाँ दो अंडों का OMLLETE बनाने वाली हूँ। तो नमक मैंने यहाँ पहले इसलिए ऐड किया है क्योंकि प्याज के साथ नमक जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। अंडा देने के बाद नमक अच्छे से मिक्स नहीं होता है। उसके बाद नमक को मिक्स करने के बाद मैं यहाँ दोनों अंडों को मैंने तोड़ दिया है और अब अंडों को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से फेंट लेना है। अगर आपके पास विस्कर है तो आप उसका यूज़ करें, उससे भी अंडे बहुत ही अच्छी और बहुत ही जल्दी तरीके से फेंट जाते हैं। और यहाँ जो है वो अंडे अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। नमक भी जो है वो अच्छे से इसमें ऐड हो गया है। अब हमें एक पैन को गर्म कर लेना है अच्छे से और वहाँ मैं इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड कर रही हूँ और ऑयल को अच्छे से गर्म होने के लिए छोड़ दिया है मैंने यहाँ पर। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया उसके बाद मैंने अंडे को इसमें डाल दिया। दो से तीन मिनट में OMLLETE जो है वो रेडी हो जाता है। इस तरफ दो मिनट और पीछे करके एक मिनट पका लेने से हमारा जो OMLLETE है वो रेडी हो जाएगा। और यहाँ अंडे को दोनों साइड से पलट देंगे और पलटने के बाद एक मिनट तक पीछे से भी पका लेंगे। OMLLETE जो है वो रेडी हो जाएगा। ठंड के मौसम में ब्रेकफास्ट में OMLLETE खाए, ब्रेड खाए, बहुत ही अच्छा नाश्ता होता है। और तब तक के लिए take care, bye and thanks for watching my video.